हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल vipshu academy में। आज जो कार्यपत्रक आया है आपका कार्यपत्रक नंबर तेईस है गणित का, कक्षा सातवीं के लिए पंद्रह दिसंबर 2020 के लिए ये कार्यपत्रक आया है। टॉपिक है ठोस आकारों का चित्रण। तो बेटा आप लोगों को पता है कि आकार जो है अभी तक आप लोगों ने द्वि द्विविमीय आकृतियों के बारे में पढ़ा है, यानी कि टू डी शेप्स के बारे में, ठीक है, टू डायमेंशनल, ठीक है, द्विविमीय आकृति यानी कि जिसमें दो जो उसकी डायमेंशंस होती है उसे हम कहते हैं, जैसे कि लंबाई और चौड़ाई, जिसमें लंबाई और चौड़ाई होती थी, अभी तक आपने उन्हीं आकृतियों के बारे में पढ़ा है। तो आप इनमें से इसका नाम बता सकते हो क्या है? ये क्या है बेटा, ये बताइए क्या है? आयत है ना। तो इसके नीचे हम लिख देंगे ये है आपका आयत। ये क्या है? ये है आपका वृत्त। ये क्या है? ये है आपका त्रिभुज, ठीक है। ये क्या है? ये है आपका ट्रिपेजियम, ठीक है। ये है आपका ट्रिपेजियम, समलम, समलम कहते हैं ना इसको, ट्रिपेजियम को। उसके बाद ये क्या है? वर्ग, ठीक है। उसके बाद आप लोग आगे देखिए, यहाँ पर आज हम इस worksheet में थ्री डायमेंशनल यानी कि त्रिविमीय आकृतियों के बारे में पढ़ेंगे। त्रिविमीय यानी कि विमीय मतलब डायमेंशंस, यानी कि जिसमें लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई भी होगी, ऐसी आकृतियों को हम कहते हैं त्रिविमीय आकृतियाँ। जैसे कि अलमारी है, आइसक्रीम है, कोन है, पाइप है, बॉल है, लूडो है, लूडो का पासा है, ये सब आपकी विमीय आकृतियाँ होती हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को नाम लिखना, ये कौन सा कौन सी आकृति है बेटा? ये है आपका बेलन, ठीक है। ये कौन सा है? ये है आपका घन। ये क्या है? ये है घनाभ। और ये क्या है? ये है आपका शंकु। इनके नाम लिख लिए, ठीक है। आगे फलक क्या होते हैं? फलक मतलब बेटा ये जो इसका फेस है ना, इसको हम फलक कहते हैं। तो इसमें जैसे कि छह फेस है, एक ये है, एक ये है, एक इधर, एक उधर, एक नीचे और एक इस तरफ। और शीर्ष क्या होता है? ये जो ये जो है, ये जो ये जो पॉइंटेड हिस्से होते हैं ना, कोने जो होते हैं, जो कोने होते हैं उन्हें हम शीर्ष कहते हैं। किनारे तो ये वाले जैसे किनारे होते हैं, ये सब किनारे हैं, ठीक है। उसके बाद में देखो यहाँ पर आप लोगों को इस आकृति से भी समझाया हुआ है, ये फेस है, ये जो किनारा है, और इसको हम ये फलक भी कहते हैं इसे, और ये है शीर्ष, समझ गए। अब उसके बाद हमें ये वाला काम करना है, कॉपीज में आपको लिखना है कि घनाभ के घनाभ के फलक कितने होते हैं बेटा? इसके फलक होते हैं छः, किनारे होते हैं बारह और शीर्ष इसमें होते हैं आपके आठ। उसके बाद बेलन, बेलन में जो है आपके फलक तीन होते हैं बेटा, देखो तीन होते हैं, जैसे कि ये शेप बनी हुई है, अगर इसको हम खोलेंगे तो एक तो ये इस तरह से चौड़ा सा बन जाएगा और दो ऐसे अलग अलग, कितने कितने हो गए फलक, एक दो तीन, ठीक है। इसके किनारे कितने होते हैं, इसके किनारे बेटा दो होते हैं, राउंड होते हैं, कर्व्ड होते हैं, ठीक है। इसके किनारे दो होते हैं, ये देखो एक नीचे ये किनारा बनता है और एक ये, ये सीधा किनारा नहीं है, कर्व्ड है, घुमावदार किनारा है, दो, ठीक है। इसके आगे आप चाहे किनारे के आगे तो लिख सकते हो घुमावदार किनारा, ठीक है, इसके आगे लिख सकते हो घुमावदार। उसके बाद इसके शीर्ष, इसमें जो कोना है कोई भी नहीं होता। शंकु में, शंकु में बेटा देखो इस तरह से होता है और एक ये नीचे होता है, तो इसके जो आ, फेस हो गए, फलक जो हो गए, इसके फलक कितने हो गए बेटा, इसके फलक तीन, दो हो गए, ठीक है। और इसमें एक कर्व्ड फलक हो गया इसका, यानी घुमावदार घेरे में, और एक जो है इस तरह से इसको खोलने पर जो मिलेगा वो वाला। उसके बाद किनारे, शंकु के किनारे कितने होते हैं, एक होता है, घुमावदार किनारा होता है इसका, ये देखो इसका किनारा एक ही है। उसके बाद शीर्ष इसमें एक होता है, ये देखो इसका जो कोना है इसका ये है। उसके बाद घन में छः होता है, किनारे बारह होते हैं और शीर्ष इसके आठ होते हैं। हो गया टेबल पूरा आपका ये, ठीक है। आगे चलते हैं, ये देखो इसमें आपको बेटा कुछ नहीं करना, इसे मैचिंग करना है। इसको अगर खोलेंगे तो इसकी तरह मिलेगी आकृति, अगर सिलेंडर खोलेंगे, अगर सिलेंडर हम खोलेंगे तो इसकी आकृति हमें ये मिलेगी, कोन खोलेंगे तो इसकी आकृति ये मिलेगी, और ये पिरामिड है इसे खोलेंगे तो ये आकृति मिलेगी। बस इसकी मैचिंग करनी थी। तो ये थी आपकी WORKSHEET, बहुत ही ईजी और सिंपल WORKSHEET आई थी आप लोगों की। आई होप कि आप लोगों को ये WORKSHEET पूरी तरह से समझ आ गई होगी। तो आने वाली वीडियोस अगर आपको चाहिए अपनी WORKSHEET के ऊपर ही, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें। सो अगले हफ्ते तक के लिए और अगली वीडियो तक के लिए गुड बाय फ्रॉम हियर, और पढ़ते रहिए, खुश रहिए और घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। थैंक यू सो मच बेटा।